हेलो बच्चों, welcome back to Drishya's online Gurukul. इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं 13 जनवरी को अभी जो पेपर हुआ है ctet ऑनलाइन एग्जाम, इसका मैथमेटिक्स पेपर 1 को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ये क्वेश्चंस जो कलेक्ट किए हैं मेमोरी बेस्ड सारे क्वेश्चंस हैं, तो इसमें जो है हम लोग सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे जो क्वेश्चंस मिल पाए हैं। स्पेशली हम अभी डिस्कस करने वाले हैं 13 को, 13 को जो पेपर हुआ है 13 जनवरी को। तो चलिए सबसे पहले, अ, फर्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या है आपका, how many packets, how many packets of one by sixteen K G sugar can be made from three one by four K G of sugar. ठीक, तो आपके पास टोटल शुगर कितनी है? टोटल जो शुगर है वो है three one by four K G. ठीक है, मीनिंग देयर बाई कितना हो गया टोटल, फोर थ्री जा ट्वेल्व एंड वन मिलके कितना हो गया आपका thirteen divided by four, thirteen divided by four K G total आपके पास चीनी है। ठीक, अब क्या करना है, पैकेट कितने के बनाना है, वन बाई सिक्सटीन के जी की पैकेट्स आपको बनाना है। तो सिंपली क्या करेंगे, जो टोटल है meaning there by thirteen divided by four, अब पूरे को भाग दे देंगे किससे, जितने का पैकेट बनानी है, जो छोटे-छोटे पैकेट्स बनाना है, तो वन बाई सिक्सटीन के जी के पैकेट्स बनाना है, meaning there by one by sixteen से आप भाग दे दीजिए। अब इसका देखिए तरीका क्या है, जो सबसे नीचे होगा वो सबसे ऊपर वाले से गुणा होगा, मल्टीप्लाई होगा, और जो उसके ऊपर है वो दूसरे से होगा। ये चीज आपको हरदम ध्यान में रखना है, ठीक है, ताकि प्रॉब्लम ना हो आपको। तो अब देखिए क्या होगा, तो यहां हो गया thirteen into sixteen divided by कितना हुआ, फोर इंटू वन। बस अब आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। फोर वन जा फोर, अब फोर फोर जा सिक्सटीन। ठीक, तो अब कितना हुआ, थर्टीन मल्टीप्लाइड बाई फोर कितना हो गया, fifty two. Meaning there by fifty two packets बनाए जा सकते हैं इस तरीके। इस तरीके का क्वेश्चंस, अ, अभी रिपीट हुआ है कुछ दिन पहले भी, अभी जो एग्जाम चल रहे हैं तो इसमें ये क्वेश्चन बार-बार रिपीट हो रहा है, इस, इसलिए इस तरीके के क्वेश्चंस को आपको ध्यान में रखना है। जनरली आपकी जो वैल्यूज हैं वो फ्रैक्शन में ही दे रखी हैं, वो आपका इस तरीके से डिवीजन में ही दे रखी है, तो इसी तरीके से सॉल्व करेंगे हम लोग। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
इसमें देखिए ये एक आपका टाइम बेस्ड क्वेश्चन है। इस तरीके से भी क्वेश्चन एक्चुअली देखिए इस पेपर में जो ctet ऑनलाइन एग्जाम में इसमें सभी पेपर्स, अ, सभी पेपर्स में जो क्वेश्चंस आए हैं वो बेसिकली एक तरीके से रिपीट ही हो रहे हैं। रिपीट कहने का मतलब सेम टू सेम पेपर नहीं आ रहा, बट सेम कॉन्सेप्ट यूज करके थोड़ा बहुत अल्टर करके क्वेश्चन में थोड़ा बहुत चेंजेस करके वही क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं, उसी तरीके के क्वेश्चंस बनाए जा रहे हैं। देखिए इसमें क्या है, Harish started his journey, journey at 1840 and finished at 22:20, ठीक। The time taken in the complete journey is, ठीक है, टोटल जो उसकी यात्रा है उसमें टोटल टाइम कितना लगा। स्टार्ट कब किया, अट्ठारह बज के चालीस मिनट पर, और फिनिश कब किया, बाईस बजकर बीस मिनट पर। तो सिंपल ये सब्ट्रैक्शन है, आपको भी लग रहा होगा कि आपका कब ये जो है बाईस बीस पर जो है फिनिश किया, ठीक, बाईस बीस पर फिनिश किया और स्टार्ट कब किया था, एटीन और फोर्टी मिनट पर, ठीक। ये आपका मिनट्स है एंड ये आपका क्या है, आवर्स है। अब इसको सिंपली आपको क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। अब सब्ट्रैक्शन आप जानते भी होंगे, बट एक बार हम लोग अच्छे से समझ लेते हैं। तो जीरो में से जीरो गए, इसमें तो कोई इशू नहीं है, सिंपल आपका जीरो आ गया। अब देखिए दो में से आपको चार सब्ट्रैक्ट करना है, ये तो सब्ट्रैक्ट नहीं होगा, तो आप क्या करते हैं, यहाँ से एक कैरी ले लेते हैं, हासिल ले लेते हैं। अब देखिए ये जो है आवर्स है, घंटे में है, तो एक घंटा आप कॉमन लेंगे। जब एक घंटा कॉमन लेंगे तो आपको पता ही है एक आवर्स में जो है सिक्सटी मिनट्स होते हैं, तो मीनिंग देयर बाई अगर वन आवर आप कॉमन ले रहे हैं तो आपको यहाँ क्योंकि मिनट में ये वैल्यू गिवन है तो आपको मिनट में लिखना पड़ेगा, तो ये सिक्सटी हो जाएगा, ठीक। तो सिक्सटी आ जाएगा, सिक्सटी और ट्वेंटी मिलके कितना हो गया, सिक्सटी और ट्वेंटी मिलके हो गया एटी। इस तरीके से समझ लो, सिक्सटी और ट्वेंटी मिलके कितना हो गया, एटी मिनट हो गया। अब एटी मिनट्स में से फोर्टी मिनट चला गया तो कितना आया, फोर्टी मिनट्स ही हुआ, ठीक। समझ गए होंगे आप, क्योंकि ट्वेंटी मिनट में से फोर्टी मिनट तो आप सब्ट्रैक्ट कर नहीं सकते हो। तो आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले यहाँ से कॉमन ले लीजिए, ठीक है, तो हा-, हासिल ले लीजिए, कॉमन नहीं, हासिल ले लीजिए जो है आप वन आवर को, ठीक। तो सिक्सटी आ जाएगा यहाँ, सिक्सटी इसमें जुड़ जाएगा तो टोटल अस्सी मिनट हो जाएगा। अस्सी मिनट में आप चालीस मिनट घटा दोगे तो आपको चालीस मिनट बचेगा। अब यहाँ कितना हो गया, इक्कीस, ठीक है, तो ग्यारह में से आठ गए तीन, तो सिंपली आपका ये आर हो गया, ये मिनट हो गया। इसका मतलब क्या हुआ, आपको इस पूरी हरीश ने जो पूरी पूरी यात्रा की उसमें कितना टाइम लगेगा, थ्री आवर्स एंड फोर्टी मिनट्स। इसमें देखिए, इसमें क्या है, इस क्वेश्चन को देखिए, इस क्वेश्चन को मैं समझा देता हूं कि एक स्टूडेंट है जो पांच सब्जेक्ट में, पांच सब्जेक्ट सपोज करो S one, S two, S three, S four and S five, सब में सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव मार्क्स पाता है, ठीक है। अब ये जो नंबर पाया इसका हमको मीडियन कैलकुलेट करना है, median of the marks obtained हमको कैलकुलेट करना है। तो मीडियन फाइंड आउट करने के लिए जो मेथड्स हैं वो दो कंडीशन पर अप्लाई होता है। एक तो आपका नंबर ऑफ टर्म्स जो हैं, एन की वैल्यू इवन है, ठीक, सम है। दूसरा आपका एन हो सकता है ऑड हो, विषम, ठीक। विषम पर दूसरा फार्मूला लगेगा, सम पर दूसरा फार्मूला यूज होगा। तो इसमें देखिए, इस पर बेस्ड क्वेश्चन भी है, आप चैनल पर जाके उसको कॉन्सेप्ट को पूरे तरीके से समझ सकते हैं। इसमें फाइव टर्म्स हैं टोटल, जो स्टैटिक्स जिसका क्वेश्चन आपका ctet में रिपीट हो रहा है, फाइव टर्म्स हैं। एक तो आपका माध्य हो गया, माध्यिका हो गया, बहुलक हो गया और एक आपकी रेंज हो गई। तो इस तरीके की चीजें हैं जिसको आप देख सकते हैं। काफी अच्छा इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है और इस टॉपिक पर क्वेश्चन हर पेपर में जो है एक से दो क्वेश्चन आपके रिपीट हो रहे हैं। तो चलिए फिलहाल हम इस क्वेश्चन को देखते हैं। इस क्वेश्चन को इसमें देखिए नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, कितने सब्जेक्ट हैं, फाइव सब्जेक्ट हैं। इसका मतलब जो है नंबर ऑफ टर्म्स जो है इसमें फाइव है और पांच जो है एक विषम संख्या होती है। तो विषम संख्या के लिए जो मीडियन होता है, ठीक है, मीडियन जो होगा, मीडियन इज इक्वल टू क्या होता है, N plus one by two वहां पर। तो एन की वैल्यू कितनी है, एन की वैल्यू है five, five plus one by two, टूवां पद। तो क्या हो गया, five plus one by two मतलब थर्ड टर्म।
ठीक, अब थर्ड टर्म देख लीजिए, तीसरा पद क्या होगा वो चेक कर लीजिए आप, वन टू एंड थ्री। ठीक, तो इस तरीके से इसका आंसर जो आएगा वो क्या आएगा, सेवेंटी फाइव। ठीक, एक चीज और था यहाँ, ये तो मैंने मेथड्स बताए, लेकिन जब नंबर आपके इक्वल हैं, आपको दिख रहा है कि सब में सेम है, तो ऑब्वियस सी बात है किसी भी टर्म पे जाए तो उसका आंसर तो सेम ही आएगा। तो एक्चुअल में ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व भी करने की जरूरत नहीं है आपको, डायरेक्टली आपका आंसर जो है सेवेंटी फाइव ही आएगा। ठीक है, क्योंकि इसमें जो है या तो ये वाला फार्मूला लगता है या तो दूसरा फार्मूला भी यूज हो सकता था। फिलहाल इस फार्मूले की अगर हम बात करें तो टर्म्स जो है इस तरीके से हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं, मीडियम आप आसानी से मीडियन इसका निकाल सकते हैं। आगे हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। ये क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन सम ऑफ द, ये एक पैटर्न गिवन है, one minus one plus one minus one plus one minus one, ठीक है, dash dash to the even number of terms each. Sum इसमें निकालना है आपको, जोड़ना है, इवन नंबर ऑफ टर्म्स होंगे तो इसका आंसर क्या आएगा। ठीक, अब देखिए सबसे पहले इस सीरीज को हम देखते हैं, यहां कितना है दो, इसको जोड़ोगे तो क्या होगा, सम की को हम लेके चल रहे हैं, ठीक है, दो नंबर को मैं जोड़ दे रहा हूं, मतलब पहले के और दूसरे को, तो सम है दो जो है सम नंबर होता है, इनको जोड़ूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, जीरो। दो के बाद अगला सम कौन सा आएगा, चार आएगा। अब इन चार को मैं जोड़ देता हूं, चारों को जोड़िए, जीरो। फिर अगला क्या आएगा, छह आएगा। स्टार्टिंग से छह को काउंट कर लो, छह तक जोड़ दो, पूरा हो गया, ये पूरा ही जुड़ेगा क्योंकि छह है टोटल। इनको भी जोड़ लो तब भी आपका जीरो है। इसका मतलब कितने भी टर्म्स हों तो उसका आंसर क्या आएगा, उसका आंसर आएगा जीरो। ये जरूरी नहीं था कि इसी तरीके से पैटर्न फॉलो करते, आपको जैसे लग रहा है आप वैसा भी कर सकते हैं। चलिए इसका तो आंसर ये हो गया। अब इसी क्वेश्चन को एक दूसरे तरीके से हम देख सकते हैं। सपोज करो इसमें ये ना कह, कहता कि इवन नंबर ऑफ टर्म्स की बात करता, सम की बात नहीं करता। ये क्या है, सम, ठीक है, पदों की जो संख्या है क्या है, इस केस में सम है, इवन है। अगर पदों की संख्या विषम होती ऑड होती तब आंसर क्या आता? ठीक, अब इसको देखते हैं हम लोग। पदों की संख्या विषम मतलब या तो वन होती या तो थ्री होती या तो फाइव होती, समझ रहे होंगे आप। अब देखिए वन अगर होती, सपोज करो पदों की संख्या जो विषम है, एक पद होता, ये मैं पद रख रहा हूं, एक पद होता तो आंसर क्या आता? पहला पद में वन ही रहता। अगर तीन पद होता तब आंसर क्या आता? यहां तो वन ही अकेले रहता, यहां क्या रहता? वन माइनस वन और प्लस वन होता जब तीन पद होते तो इसका आंसर क्या आता? वन आता। अब अगर पांच पद होते तो one minus one plus one, फिर क्या होता? माइनस वन, फिर प्लस वन, ऐसी सीरीज बनती, इसमें भी आंसर क्या आता? वन आता। तो इसका मतलब आप समझ गए होंगे कि अगर ये नंबर ऑफ टर्म्स कहता कि विषम है तो इसका आंसर वन होता, सेम क्वेश्चन का। ठीक है, तो इस तरीके से आप समझ हो, गए होंगे। इस तरीके क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, इसलिए मैंने इसको दूसरा भी जो पॉसिबल इसके क्वेश्चंस हैं उसको मैंने बता दिया है। तो इस तरीके का पैटर्न कोई भी, कोई जरूरी नहीं है। यहाँ जैसे वन लिखा है, हो सकता है किसी में कुछ दूसरे वैल्यू लिखी हो, two minus two plus two, इस तरीके से लिख, लिखी जा सकती है, थ्री, तो उसी करस्पॉन्डिंग आप इस चीज को चेंज कर लेंगे। काफी अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, छोटा है बट थोड़ा सा ट्रिकी है, मे भी कुछ लोग गलतियां भी कर सकते हैं, तो इस चीज को आप ध्यान में रखिए। आगे बढ़ते हैं हम अगले, अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें देखिए, ये भी बहुत इजी क्वेश्चन है, थोड़ा सा इसमें समझना है। पहला इसमें पॉइंट है प्लेस वैल्यू, ठीक, प्लेस वैल्यू, एंड सेकंड क्या है, फेस वैल्यू। अब देखिए नंबर आपके पास क्या है, नंबर आपके पास है थ्री फाइव थ्री सिक्स टू। इस तरीके का क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, कई बार आ चुका है। पीछे के पेपर सभी चैनल पे जाके अगर आप देखेंगे लिस्ट में, जो पीछे के मैथमेटिक्स के क्वेश्चन कराए हैं, जो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस आए हैं, तो उसमें देखेंगे कई सारे वीडियोस में सेम इसी तरीके के क्वेश्चंस आए हुए हैं। तो इसका मतलब ये क्वेश्चंस बार-बार रिपीट हो रहे हैं। बहुत ईजी है। अब देखिए इसको समझते हैं। कह रहा है the difference of the place value and the face value of five in the given number.
फाइव जो है इसकी प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू का डिफरेंस हमको निकालना है। स्थानीय मान, प्लेस वैल्यू क्या है, स्थानीय मान, और फेस वैल्यू क्या है, उसका जो एक्चुअल वैल्यू होती है। ठीक है, इससे आप समझ गए होंगे। स्थानीय मान देखिए, इसके हिसाब से देखिए, ये जो फाइव है, फाइव का स्थानीय मान क्या होगा, फाइव जीरो जीरो जीरो। ठीक, तो प्लेस वैल्यू जो आपकी हो गई वो हो गई फाइव जीरो जीरो जीरो। ठीक, अब अगर फेस वैल्यू की बात की जाए तो फेस वैल्यू जो है वही सेम ही होती है जो आपका डिजिट आपको दिख रही है। Meaning there by face value अगर इसकी बात करेंगे तो फेस वैल्यू आपकी फाइव ही होगी। अब कह रहा है डिफरेंस घटाना था इसको, तो घटाना है हमको, तो सिंपल क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो माइनस कर दीजिए, आपको आंसर मिल जाएगा। अब देखिए जीरो में से फाइव तो नहीं जाएगा, तो एक आप कैरी ले लेंगे, तो यहाँ से लेंगे टेन हो जाएगा, टेन में से फाइव जाएगा आपका फाइव आ जाएगा, यहाँ नाइन, फिर यहाँ भी नाइन और यहाँ आपका फोर बचेगा। तो इस तरीके से इसका आंसर जो आपका हो जाएगा फोर नाइन नाइन फाइव। ठीक, तो इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा वो आपका आएगा फोर नाइन नाइन फाइव, इसका आंसर हो जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहे हैं तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करिए। आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन को देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को। इसमें देखिए ये भी क्वेश्चन देखिए, इजी क्वेश्चन है, आप आसानी से कर भी सकते हैं। इसमें देखिए 26 एंड 26 हंड्रेड रिटर्न एज। ठीक, सबसे पहले तो क्या करते हैं हम लोग 26 देखते हैं क्या है। 26 सिंपल आप ऐसे लिख सकते हैं, ये क्या हो गया 26 हो गया। अब क्या कह रहा है कि 26 हंड्रेड, इसका मीनिंग क्या हुआ आपका, ये समझ रहे होंगे कि 26 और डिवाइडेड बाई 100 कह रहा है। ठीक, तो मतलब इसका क्या हुआ, तो अगर इसको सिंपली जीरो देखो, अगर 100 से है तो, तो दो अंक के बाद यहाँ दशमलव डायरेक्टली लगा सकते हैं, तो, तो आपका पॉइंट टू सिक्स आ जाएगा। तो इसको जो है तो टोटल कितना हो जाएगा, तो एक साथ लिखना है तो सिंपल आपका ऐड हो जाएगा इसमें, तो आपका जीरो पॉइंट टू सिक्स, तो इस तरीके से कितना हो गया ट्वेंटी सिक्स पॉइंट टू। ठीक।
तो इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। ये तो बेसिक बहुत ही फंडामेंटल्स है। आगे हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो बस यहीं तक था। तो इतने क्वेश्चंस थे इसमें। जो पेपर आपका, ये पेपर 13 जनवरी का पेपर है। तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.